1500 का खेला खत्म हो चुका है, अब आएगा 2500 की बारी। 2500 का जो सेगमेंट है ना भाई, सबसे ज्यादा कंपटीशन है और सबसे ज्यादा लोग इसी प्राइस रेंज के अंदर जो है keyboard लेते हैं, इसलिए कंपनीज जो है यहाँ पे फीचर्स कूट कूट के भरा हुआ है। अब यहाँ पर इतने सारे फीचर अगर मैं कंप्लीट करने जाऊंगा तो भाई साहब ये आप सारा दिन देखते रह जाओगे, वीडियो खत्म नहीं होगा। इसीलिए मैं पहले एक चीज आपको क्लियर कर देता हूं, आज अभी पच्चीस रुपए के अंदर जितनी भी keyboard आ रहा है उसमें एंटी रोल ओवर, एंटी घोस्टिंग और आपको बढ़िया लाइटिंग सब में देखने को मिलेगा, जिसमें आरजीबी देखने को मिलेगा वो वाला मैं अलग से बता दूंगा। बाकी यहाँ पे जो भी चीजें है जैसे विंडोज लॉक बटन हो गया, पूरा keyboard लॉक करने की सहूलियत हो गया, मल्टीमीडिया हॉट कीज हो गया, ये सारी चीजें सारे के सारे keyboard कवर कर रहे हैं। ये जानकारी के साथ चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले 2500 के रेंज में पहला cb gk 32 themis की बात से शुरू करते हैं। अब ये जो keyboard है ये 60% लेआउट के अंदर आता है। अब ये keyboard मेरी तरफ से रिकमेंडेड है कि नहीं वो तो लास्ट में पता चलेगा, लेकिन keyboard में दम है कि नहीं वो अभी बता देता हूं। सबसे पहले तो डिटैचेबल टाइप सी केबल, उसके साथ आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ओवरऑल बॉडी स्ट्रक्चर, लेकिन जो ओटेमो के स्विचेस यहाँ पे मिल रहे हैं, रेड वाले मिल रहे हैं, लो एक्चुएशन वाले मिल रहे हैं, एफपीएस गेमर्स को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, और एमसीयू चिपसेट इसके अंदर मिल जाता है स्ट्रेट फ्रॉम ताइवान, ताकि आपका कॉन्फ़िगरेशन किसी तरीके से यहाँ पे हैम्पर ना हो, चाहे आप सॉफ्टवेयर में इसकी रंगीनियों को कस्टमाइज करें या फिर इसके प्लेबिलिटी को। हर एक मैन्यूवरिटी आपका रिकॉर्ड होगा कहां, एमसीयू चिपसेट के अंदर, और यही इसका सबसे बड़ा यूएसपी है। कीमत इसका सेल प्राइस पे 1899 है, वैसे इसका प्राइस जो है 2000 प्लस ही रहता है, 2100 2200 रहता है। अभी सेल के टाइम पे ये जो प्राइस है इसका पूरा फायदा उठाना बिल्कुल बनता है। themis की कीमत थी 1899। अगला जो keyboard है वो 1999 का है। अब यहां पर ये जो keyboard आ रहा है ये सिर्फ 100 रुपए के डिफरेंस के साथ क्या मिल रहा है आपको, यहां पर स्वैपेबल स्विच की सहूलियत मिल रही है। कहां से मिल रही है? redragon kumara नाम के इस keyboard में मिल रही है। रेड वाले स्विचेस इनबिल्ट आ रहे हैं यहां पर, 3 पिन 2 पिन दोनों तरह का जो है सपोर्ट करेगा यहां पर keyboard. और साथ ही क्या रेनबो लाइटिंग देखने को मिल रही है। रेनबो लाइटिंग तो है, लेकिन आपको मजे आरजीबी वाले दिखाएगी, बहुत ही सैचुरेटेड ब्राइटनेस वाले अच्छे विविडिटी वाले कलर्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है। redragon kumara k552 keyboard का सबसे बड़ा यूएसपी है इसका स्वैपेबल फीचर। अगर आप अभी रेड स्विच यूज कर रहे हो इसका डिफॉल्ट वाला, लेकिन कल को आप सोचते हो कोई और स्विच इसके अंदर लगा के एक्सपेरिमेंट करने का, मजे लेने का उसका, तो वो बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि यहां पर आपको प्रॉपर टूल भी जो है इंक्लूड कर दिया गया है। तो आप यहां पर की रिमूविंग टूल से आप जो है स्विच सिस्टम को निकालो और दूसरे अपने मनपसंद का कोई भी ओटेमो के स्विच, कोई भी कलर का स्विच आप यहां पर लगा सकते हो। ये सहूलियत बहुत बड़ी चीज है। इसका मतलब सिर्फ एक ही बनता है कि आप इस keyboard के साथ जो है कस्टम खेल सकते हो, इसको मॉड कर सकते हो अपने हिसाब से, इसके साउंड वेरिएशंस अपने हिसाब से, यहाँ पे स्विच के मॉड्यूलेशन, साउंड डैम्पिंग वगैरह सब चीजें यहाँ पर आप कर पाओगे। और ये जो प्राइस है ये under 2000 is just unbelievable, Prime Day में ही पॉसिबल है। लिंक जो है आपको नीचे दे रहा हूं। भाई Cosmic byte themis cb gk 32 अभी थोड़ी देर पहले बताया, उसका बड़ा भाई जो है अगला प्रतिद्वंदी है। अब यहां पर ये जो keyboard है ये आ जाता है आर्टेमिस नाम से, cb gk 31 के नाम से। keyboard पूरा का पूरा सेम है themis जैसा ही, वही एमसीयू चिपसेट मिल जाएगा, वही आपको आरजीबी कलर्स मिल जाएंगे, पर की आरजीबी वाला मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस क्या मिल जाता है, वो जो keyboard था themis वाला वो था आपका 60% में, ये जो है आपका 65% में एक रो एक्स्ट्रा कीज के मिल जाते हैं। बाकी तमाम चीजें एक ही बराबर है। यहाँ पर प्राइस क्या देखने को मिलेगी, प्राइम सेल पर 2199। पिछला keyboard आर्टेमिस 2199 का था, अभी एक और keyboard देख लो 2199, कंपेयर अपने आप हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, evo fox की तरफ से कटाना प्रो। अब ये जो keyboard है भाई, सबसे पहले तो इसका लुक्स एकदम अलग है, रेड एंड ब्लैक एक्सेंट में यहाँ पे आपको keyboard देखने को मिल रहा है। और साथ ही क्या 85% वाला लेआउट है, तो जो बंदे एफपीएस खेलने के साथ जो है डेडिकेटेड अलग से सर्फिंग वगैरह करते हो, अलग से जो है एरो कीज का डिमांड है, उनके लिए ये वाला keyboard में जाता है। साथ ही क्या यहाँ पे अब सुनते जाओ इसमें क्या क्या आपको मिल रहा है। सबसे पहले तो सॉफ्टवेयर सपोर्ट देखने को मिलता है, थर्ड आपको यहाँ पर इसके ऊपर एमसीयू चिपसेट का सपोर्ट देखने को मिल रहा है, और इवन यहाँ पर आपको जो है रेड ओटेमो स्विच के साथ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है चार अलग से डेडिकेटेड गेमिंग मोड्स भी यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसको फर्दर जो है सॉफ्टवेयर के ऊपर बिल्कुल आप कस्टमाइज कर सकते हो। अच्छा एक चीज और मैं बोलना भूल गया था, कटाना प्रो का अगला keyboard उठाने वाला था, उससे पहले मुझे याद आ गया ये जो keyboard था पिछला कटाना प्रो, इसका एक और बड़ा यूएसपी क्या है पता है आपको? सबसे बड़ा यूएसपी है इसका टैंक लाइक बिल्ड क्वालिटी, बहुत ही तगड़ी बिल्ड क्वालिटी है। और ऊपर जो है आपको मेटल बेस प्लेट देखने को मिल रहा है, और पीछे जो प्लास्टिक है, ओवरऑल जो बॉडी है काफी हेवी है। हेवी keyboard का मतलब क्या होता है, आप गेमिंग करोगे, हार्श गेम प्ले कर रहे हो तो भी keyboard अपनी जगह से टच से मस नहीं होगी। अगला keyboard दोस्तों, आप सब हैरान हो रहे हो कि वो keyboard अभी तक क्यों भैया ने नहीं बोला, तो लो जी आ गया redgear का शैडो ब्लेड भाई साहब। अब ये जो keyboard है Amazon के अंदर वायरल keyboard है। अब ये keyboard जो है आप सुनकर ताजुब करोगे, यहाँ पर जो स्विच देखने को मिल रहा है ब्लू वाला, वो आपको ओटेमो नहीं मिल रहा है, बल्कि एक और अलग सी कंपनी है, नाम है उसका कंटेंट, और वो स्विच इतना बेहतरीन है, दो साल से यूज कर रहा हूँ, पैकेट इसका देख के आप समझ सकते हो। रिव्यू भी दो साल पहले आया था, रेगुलर मेरा एडिटर इसके ऊपर जो है एडिटिंग कर रहा है, आठ से दस घंटे इसके ऊपर बिल्कुल जद्दोजहद चलती रहती है, तब भी ये keyboard एकदम फ्लॉलेसली काम कर रहा है आज तक। और कंटेंट के स्विचेस के लिए तीन ताली मेरी तरफ से। और यहाँ पर इसके साथ बड़े यूएसपी की बात कर लेते हैं, टाइल नॉब है बढ़िया, उसके ऊपर लाइटिंग भी देखने को मिलती है, डेस्क के ऊपर बिल्कुल अलग ही लुक लगाता है ये जो keyboard है। और साथ ही आपको इस प्राइस के अंदर, क्या प्राइस है 2199, उसी प्राइस में आपको रिस्ट्रेस भी देखने को मिल रहा है। और जो स्विच की क्वालिटी है मैंने बता ही दिया, उसका कोई जवाब ही नहीं है। ओटेमो के keyboard एक बार को दो साल तीन साल बाद खराब भी हो सकते हैं, मैं दावा कर सकता हूं कंटेंट के स्विच खराब नहीं होंगे। तो बिल्कुल नाम पे मत जाइए, शैडो ब्लेड के नाम पे बिल्कुल जाइए, बहुत बढ़िया keyboard है। और साथ ही यहाँ पर इस धारदार ब्लेड में आपको रेनबो लाइटिंग देखने को मिल रही है। यही थोड़ा सा मेरा अफसोस रह गया, इसका वर्जन टू आ सकता है तो बहुत अच्छा हो जाएगा, जो आरजीबी के साथ है वही थोड़ा सा खटकता है, वरना keyboard सोना है सोना। यहाँ पे आरजीबी की जगह पे आपको रेनबो देखने को मिल रहा है। बॉडी की बात करेंगे तो टैंक है भाई टैंक है, क्योंकि यहाँ पर ऊपर जो है, नीचे जो है आपको मेटल ही मेटल, स्टील ही स्टील देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल जो महँगे कॉर्सियर वाले keyboard आते हैं ना, वही फील आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बहुत हेवी है, एक केजी से ऊपर का डेफिनेटली है और ऊपर से आपके डेस्क के ऊपर बहुत खूबसूरत लगता है। अगला keyboard जो है बड़ा ही इंटरेस्टिंग keyboard है। इस तरह का जो keyboard है इंडियन मार्केट में बहुत ही रेयर है और बहुत जो keyboard के अंदर घुस चुके हैं उन्हीं लोगों को ये पता होगा। फॉर्मेट आता है keyboard का, 1800 फॉर्मेट का जाता है, 1800 कॉम्पैक्ट टू बी प्रिसाइज। अब ये जो keyboard होता है इसमें आपको नमपैड मिल जाएगा जीटीए वाले प्रेमियों के लिए। बाकी ये जो keyboard है नमपैड के साथ भी फुल साइज नहीं होता, इसमें कुछ कीज जो है मिसिंग होता है और ये कॉम्पैक्ट साइज में होता है। और zebronics ने ये 1800 कॉम्पैक्ट वाला जो फॉर्मूला लगाया है ये बहुत ही कमाल कर दिया है। और यहाँ पर keyboard आपको कॉम्पैक्ट साइज में फुल साइज keyboard के मजे दिलाएगा, यानी कि आप जीटीए खेलो, एफपीएस वाले खेलो, ट्रिपल ए के टाइटल कोई भी खेल लो, आपको यहाँ पर ये keyboard शिकायत का कोई मौका नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि ओटेमो के रेड स्विच इसमें लगे हुए आ रहे हैं। कंपनी ने कई सारी जगह पे आरजीबी आरजीबी का प्रचार किया, भाई keyboard में आरजीबी नहीं आता है। डेडिकेटेड वीडियो के लिए यहाँ पे लिंक है, जाके देखो, समझो। आरजीबी नहीं मिलेगा लेकिन keyboard की build quality, switch system, lighting modes, ये सब जो है बहुत ही अच्छा है। साथ ही आपको एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है, टाइप सी का डिटैचेबल केबल मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात, आपने जितने सारे keyboard देखे ना अभी 2500 के अंदर, उनमें सबसे यूनिक keyboard जो है ये नाइट्रो प्रो है। हालांकि बहुत ही लेटेस्ट रिलीज है zebronics की तरफ से, इसलिए काफी सारे लोगों ने अभी तक ट्राई नहीं किया है। बहुत सारे लोगों का परचेज आपको दिखेगा नहीं, लेकिन है keyboard बहुत ही दमदार। भाई साहब 2500 वाला जो रेंज है इसके अंदर keyboard खत्म होने वाली है। Last but definitely not least, अब हमारे पास कौन सा keyboard है, आ गया है redragon का फिज आरजीबी वाला आता है। अब ये वाला जो keyboard है भाई, सबसे बड़ा इसका यूएसपी क्या है भाई, पच्चीस सौ रुपए आप दे रहे हो, हॉट स्वैपेबल भी लेके जाओ, हॉट स्वैपेबल कीज के साथ इक्विप्ड ये वाला जो keyboard है इसमें आप टू पिन थ्री पिन किसी भी कंपनी का स्विच जो है, किसी भी कलर का जो स्विच है आप यहाँ पर लगा सकते हो, यानी कि फुल मॉडिंग एंजॉय कर सकते हो keyboard के ऊपर। साउंड डैम्पिंग वगैरह भी हो जाएगा और साथ ही यहाँ पर आपका जो पीसीबी प्लेट है इसका वो भी आपका हॉट स्वैपेबल सपोर्ट करता है। अगर एक्स्ट्रा और फीचर की बात करें, आरजीबी फुल देखने को मिलेगा, कस्टमाइजेबिलिटी कहां मिलेगी, सॉफ्टवेयर के ऊपर देखने को मिलेगी, पूरे टूल्स वगैरह इसके साथ अंदर आ जाता है और रेड स्विच के साथ आ रहा है लीनियर वाले, लो एक्चुएशन वाले, तो यहाँ पर गेमर्स को ध्यान में रखते हुए आ रहा है। 2500 के अंदर हॉट स्वैपेबल के साथ ये keyboard जो है 60% वाले लोगों के लिए एक नंबर चॉइस बन जाता है। वैसे इसकी सेल प्राइस क्या है, 2469 अभी प्राइस चल रहा है और ये जो प्राइस है इसके हिसाब से ये keyboard one of the most हो जाता है। बारी है अब मेरे टॉप थ्री पिक्स का। पच्चीस सौ रुपए के बजट में मेरे टॉप थ्री में एक तो ये फिज आ गया, हॉट स्वैपेबल आ रहा है, इसीलिए कह रहा हूं। साथ ही दूसरा आप सबको पता है शैडो ब्लेड, जी हाँ, यहाँ पर ये आरजीबी नहीं है लेकिन इसका जो धांसू मेटल बिल्ड क्वालिटी है टैंक लाइक और जो डायल नॉब देखने को मिलता है वो बहुत ही सुंदर दिखता है और बहुत प्रैक्टिकल है। सालों साल यूज कर रहे हैं हम, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और थर्डली, अब आप गुस्सा मत करना, कोई Cosmic byte का keyboard नहीं उठा रहा हूं यहाँ पर। अगेन अब जो थर्ड मेरा प्रेफरेंस है वो evo fox का है, evo fox katana pro। अब ये keyboard मैंने क्यों चूज किया, क्योंकि ये जो keyboard है यहाँ पर आपको 85 परसेंट के ऊपर तमाम वो खूबियां देखने को मिल रही है, चाहे आप आरजीबी की बात कर लो, चाहे आप सॉफ्टवेयर सपोर्ट की बात कर लो, चाहे ऑनबोर्ड मेमोरी की बात कर लो, ये सारी चीजें जो है आपको कटाना प्रो में देखने को मिल रहा है। सो भाई लोग 1500 वाला, 2500 वाले सारे keyboard आपने देख लिया, आपने अब तक डिसीजन भी बना लिया होगा, लेकिन अभी भी खेल बाकी है। अगला एपिसोड आएगा, वहां पर हम बताएंगे 3000 वाले, 5000 वाले, 5000 से ऊपर कीमत वाले भी जितने भी keyboard है उसको भी हम कवर करेंगे। फिलहाल आपको क्या करना है, आपको मुझे मेरे Instagram handle at the rate TechBox Hindi official पर टैग करना है। क्यों? ताकि मैं देख सकूं कि फाइनली ये 1500 और 2500 के अंदर आपने कौन सा keyboard चूज किया और आपकी डिस्कशन कौन सा keyboard बढ़ा रहा है।